Good morning YouTube family and welcome back again to my channel. अभी टाइम हो रहा है कुछ 7:30 बजे के आसपास और अभी हम लोग निकल रहे हैं उमलिंगला के लिए। टाइम हो रहा है 8 बजे के आसपास और हम लोग निकल रहे हैं उमलिंगला के लिए। फाइनली अपना बाइक उधर पार्कड है, ये होम स्टे में रुके थे हम लोग कल और या सब कुछ सही जा रहा है almost as per the plan. Umlingla के लिए दो रास्ते जाते हैं, एक पूरा ऑफ रोड है और एक पूरा टारमैक रोड है। तो हम सोच रहे हैं कि टारमैक रोड से जाए क्योंकि ऑफ रोड अभी बहुत हो गया। सो या काफ़ी अच्छा है यार, ये रूम भी काफ़ी अच्छा था, खाने वगैरह ठीक ठाक था। कल रात को हमने खाना खाया, ब्रेकफास्ट ओके ओके था।
आज का सिंपल नाश्ता, चाय और ब्रेड।
यहाँ पे सीन ये है कि जियो नहीं चल रहा है, यहाँ पे BSNL का थोड़ा बहुत नेटवर्क है और यार यहाँ पे गर्म पानी और इलेक्ट्रिसिटी का बहुत सीन है। तो अगर आप आ रहे हो तो कम प्रिपेयर्ड अकॉर्डिंगली, क्योंकि लाइट 11 बजे चला जाता है यहाँ पे और गर्म पानी सुबह ही मिलता है। सो या तो एनीवेज चलो अभी निकलते हैं to the highest motorable road in the world, Umlingla pass. So अभी हम लोग हैं Hanle में, जो है 14,200 फीट पे, और यहाँ से हम लोग को जाना है उमलिंगला। सो उमलिंगला तो वर्ल्ड का हाईएस्ट motorable road है। एग्जैक्ट जो भी है मैं आपको ऊपर बताऊंगा, यहाँ पे नहीं बताऊंगा। या चलो अभी फटाफट सामान तो हो गया है, थोड़ा रख दिया है यहाँ पे, बाकी एक मैं ले रहा हूँ टॉप बॉक्स। बाकी चलो अच्छा अभी निकलते।
तो गाइस टाइम हो रहा है एग्जैक्ट 7:59 और अभी सीन ये है कि अरे यार मेरा अलार्म बज रहा है। और आज है 17th June and मेरा डे है 16th day चल रहा है आज। मस्त घूम रहा हूँ। If I am not wrong आज मंडे। दिन का तो गाइस पूछो ही मत, मुझे कोई ट्रैक ही रिकॉर्ड नहीं है दिन में कौन सा दिन चल रहा है। कल संडे था, मुझे बाद में पता चला। सो क्या व्यू है यार, क्या व्यू है। यहाँ पे Hanle Observatory है, तो वो कहाँ पे वो पता नहीं। चलो देखते हैं अभी कभी निकलते। यहाँ पे गाइस होम स्टे बहुत है, बट हाँ जैसे मैंने बताया, अरे शिट दो ही डंडी बचे पेट्रोल के। देखते हैं अभी कितना जाता है। मेरे पास ये दोनों है जेरी can भरे हुए।
मिलता हूँ अभी थोड़ा देर में, अभी ये लोग आते हैं तो राइड चालू करते। हाँ व्यू है ना यहाँ से पूरा, छोटा सा गांव है, ज़्यादा बड़ा नहीं है। घर कुछ वहाँ पे कुछ यहाँ पे। सो आज तक टोटल राइड हुआ है 3660, 3660। तो ये आज तक हुआ है। डे 16 में अपन स्टेप कर चुके हैं। एक्चुअली यहाँ से हानले से बोलते हैं कि उमलिंगला कुछ 100 किलोमीटर्स है। सो जाना आना 200 किलोमीटर्स। अभी मेरे पास देखो इतना फ्यूल बचा है और मेरे पास 2 जेरी can है जो पूरा भरा हुआ है। और नियोमा में नीचे जहाँ से हमने एंट्री किया था, परमिट वगैरह दिखाया था चेक पोस्ट पे, वहीं से 20 किलोमीटर आगे नियोमा है, वहाँ पे पेट्रोल पंप है। तो if I am not wrong मेरा बाइक इधर आके उधर तक जाना चाहिए इतने पेट्रोल में। देखते अब कितना जाता है। और यार ये ऑफ रोड पैच बहुत, I hate this off road patch, but ठीक है यार, बहुत मज़ा आ रहा है। राइड अभी शुरू हो चुका है, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ वर्ल्ड का highest motorable road guys cover करने के लिए, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मैं। ले हाँ ले न्योमा, ओके I love Hanle से जो है पोटिला 55, पोटिले पोटिला रैंगो लोमा और ले ले तो नीचे देखा है, यही है ना। So this is the way to Umlingla pass. यहाँ से 92 किलोमीटर है।
चलो।
तो on my get set go. <laughs> चलो चलो। तो yes guys, journey to the world's highest motorable road starts and it's 8:15 now and यार still you know guys, अभी तक मुझे ना यकीन नहीं हो रहा है, सच में बोल रहा हूँ गाइस, मैं जो यहाँ पे हूँ इस अच्छे व्यू को एंजॉय कर रहा हूँ, यकीन नहीं हो रहा है गाइस। क्या हुआ? क्या
ये बाइक मैं चलाऊंगा आज।
कभी अभी अभी चलाना है? क्यों?
सुंदर दिखती है।
सुंदर दिखती है।
हाँ इसलिए।
चढ़ेगा क्या ऊपर? चढ़ेगा ना?
नहीं मन माना तो चलो।
हाँ
If you are not ready then leave.
तो आते टाइम याद ले लो, है ना, आते टाइम उतरन रहेगा ना।
ठीक है।
चलो KTM, he is offering my KTM। Guys, जिन जिन लोगों ने मेरा वीडियो देखा है उनको पता है मैंने KTM almost लेते लेते रह गया था, and I am glad I chose this one. This is the best 250 cc I could have ever owned so far and बहुत सही है गाइस ये बाइक, कभी तक मुझे धोखा नहीं दिया, इतने बार मुझे गिरने से बचाया। हाँ देखो थोड़ा बहुत तो होता है और ठीक है। गाइस क्या व्यू है, और वो पहाड़ देखो एकदम कैसे है ना, वो एकदम अलग डिज़ाइन का ही पहाड़ है, और ऐसा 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 अलग डिज़ाइन है, बहुत ही सही लग रहा है गाइस। क्या है यार, क्या नज़ारे हैं यार यहाँ पे। बट यहाँ पे एक भी स्नो क्लैड माउंटेन्स नहीं है, सब ऐसी नॉर्मल माउंटेन्स है। और रास्ता तो यार क्या मक्खन रास्ता है। ये मैंने सुना है कि नया बना है तो, और नया लग भी रहा है तो या बहुत सही है गाइस, बहुत सही है। देखते कब तक कवर कर पाते हम लोग। बहुत सही, बहुत सही गाइस, व्यू तो बहुत सही है, सुपर्ब है, सुपर्ब। लद्दाख में ना आपको हर टाइप के व्यू मिलेंगे, हर टाइप के माउंटेन्स मिलेंगे, स्नो क्लैड माउंटेन से लेके सैंड वाले डेजर्टेड माउंटेन्स तक सब मिलेंगे आपको। देखो पहाड़ तो बहुत चढ़े हैं, बट फर्स्ट टाइम मैं मेरे बाइक को इतने ऊपर लेके जा रहा हूँ, मेरे इस सुजुकी Vstrom को। ऐसा ना गाइस मक्खन चल रहा है, मक्खन, कोई दिक्कत नहीं है, पावर की भी कोई कमी नहीं है, एकदम परफेक्ट जगह पे परफेक्ट पावर देता है बाइक। आ हा हा, ओहो वाह गाइस रास्ता देखो, सब इधर से दिख रहा है, मस्त है ना एकदम। अरे वाह, और चढ़ाई तो यार एकदम क्या चढ़ाई है, समझ में नहीं आ रहा है। क्लासिक है, टर्निंग्स भी एकदम क्लासिक है गाइस, एकदम टर्न्स भी भारी है, चढ़ाई भी भारी है, एकदम मस्त है। क्या हो गया भाई इन सबको, क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया? <laughs> ये शॉर्टकट लेके आ गया। मैं वही सोचा दूसरा कौन बंदा है, देखा तो अपना ही बंदा है। वाह, उधर से एक शॉर्टकट था। देखो भाई अपन ने बहुत ऑफ रोडिंग किया है, अब मेरे को ऑफ रोडिंग करने का कोई शौक नहीं है। आराम आराम से अपने को पहुंचने का है। आ हा हा, क्या टर्निंग है देखो, पूरा एकदम कड़कती धूप वाला टर्निंग। <laughs> कड़कती धूप वाला टर्निंग क्या होता है, मस्त है गाइस, एकदम सही है। अगर आपको ऑफ रोडिंग के साथ साथ tarmac वाला भी चाहिए ना, तो ये देखो इधर से बहुत लोगों ने शॉर्टकट मारा है, अपने रिस्क पे ट्राई कर सकते हो, but I would not recommend. The reason we are on tarmac is because हमको अच्छे रोड ही एक्सपीरियंस करना था। वाह, टर्निंग देखो, फुल डेडली टर्न है। हाँ हाँ हाँ, चलो वो देखो वो उधर से गया, ठीक है, एक इधर है, एक इधर है, एक उधर है। चलो ठीक है, अपन आराम आराम से जाएंगे भाई, अपने को कोई घाई नहीं है। जो ऑफ रोडिंग 2 दिन किया है लास्ट, वो मेरे लिए बहुत था। गाइस रास्ता देखो umling la pass का, वाह सही है ना। वो देखो वो पहाड़ दिखा रहा था, कैसे नुकीला डिजाइन है। बाकी पहाड़ का कैसा स्मूथ है, बट वो पहाड़ का देखो पूरा नुकीला डिजाइन है, मस्त है ना। देखो पूरा ऐसे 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 मस्त है। चलो सही है। कहाँ कहाँ से लोगों ने ऑफ रोड निकाला देखो, मतलब हद है हद। अच्छा रास्ता दिया फिर भी नहीं चाहिए, खराब ही रास्ता चाहिए लोगों को। ठीक है भाई, अच्छी बात है। गाइस रास्ता देखो umling la pass का, क्या क्लास है ना। एक फोटो एक वीडियो तो बनता है इधर से।
गाइस जैसे जैसे ऊपर जा रहे हैं ना वैसे वैसे टेम्परेचर कम होता जा रहा है। सो मेक श्योर आप अरेंज कर लो। वैसे मैंने थर्मल वेयर पहना है, उसके ऊपर मैंने राइडिंग जैकेट पहना है, फिर भी ठंडी लग रहा है बस। और ये हाथ के अंदर कुछ नहीं पहना, नॉर्मली पहना है। 40 ले 32 हाथ के अंदर एक्चुअली डाल के आना चाहिए था, मैंने गलती कर दी। Drive don't fly. देखो कैसा है पहाड़ चढ़ने के लिए, देखो पहाड़ उतरना भी पड़ रहा है। <laughs> और एकदम चिल्ड लग रहा है, एकदम ठंडी लग रहा है। अभी लगा हम लोग को लगा था धूप है, मुझे भी यही लगा था धूप है, बट धूप है तो कोई असर नहीं है धूप का, क्योंकि हम लोग अच्छे खासे एल्टीट्यूड पे जा रहे हैं। तो यार गलती कर दी, लेके आना चाहिए था हाथ का कम से कम। बॉडी में तो इतना नहीं लग रहा है ठंडी, बट हाथ में अभी कुछ ज़्यादा ही लग रहा है। बट ठीक है, अभी क्या करें, नहीं लेके आया तो नहीं लेके आया, अभी जाना है तो ऐसे ही जाएंगे। और इसमें देखो पत्थर वत्थर भी गिरे हुए। सो टर्निंग के टाइम थोड़ा संभाल के आना गाइस। अच्छा ये पत्थर है वैसे, ओके नाइस ना। और ये रास्ते पे ना कोई नहीं है ऐसा, 3 दिन से अरे हम लोग जो रास्ते पे जा रहे हैं वो रास्ते पे ज़्यादा कोई आता नहीं। अभी से एक थोड़ी देर पहले इको गई, बस एक दो बाइकर्स दिखे ऊपर एकदम, बट और कोई नहीं। गाइस चढ़ तो गए, अभी वापस उतरना भी है। <laughs> खतरनाक है यार ये देखो अभी पूरा उतरना है, फिर वापस शायद चढ़ना होगा उमलिंगला के लिए। क्या है यार खतरनाक रास्ते, मतलब ऐसे सोचा भी नहीं था हमने। आहा आहा ओके ओके, पूरा उतरना है अभी, फिर वापस चढ़ना पड़ेगा। ओहो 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 ओहो, फिर इसको वापस चढ़ के वापस उतरना भी है। देखो यह है umling la pass का रास्ता, एकदम खतरनाक, उतरो चढ़ो उतरो चढ़ो उतरो चढ़ो। हाँ अभी चिल्ड हो रहा है एकदम। इतने ऊपर हमें छोटा सा प्यारा सा ब्रिज मिल गया है, तो इसका तो फोटो निकालना बनता ही है, वीडियो निकालना I mean. अरे तेरी, ओके भले ये टारमैक रोड है बट it's not easy, लगता है इजी है बट it's not guys. और अभी शायद थोड़ा बहुत पेट्रोल का भी सीन हो सकता है, चांसेस है, देखते हैं। मेरे पास तो 10 लीटर एक्स्ट्रा है और मेरे पास अभी 1 2 3 कांडी दिखा रहा है इको लेके।
4 है। तो देखते हैं अभी कितना तक, कहाँ तक चल पाता है। Hanle तक पहुँच जाए बस। पेट्रोल अगर इनको लगा तो दे दूँगा, मुझे शायद थोड़ा सा लगेगा, शायद, I don't know. 200 kilometre cover करना है। Let's see guys, आपको भी पता चल जाएगा।
गाइस पहले थोड़ा छोटा रास्ता था, अब थोड़ा सा बड़ा हो गया। Vstrom भाई MH12 सही है, MH12 से Vstrom लेके आए, MH43 से लेके आए। <laughs> डेट 40 ले, 40 ले, डेट 40 ले। मस्त, एकदम मस्त रास्ता है। चिशिमले 17 किलोमीटर, मस्त व्यू। देखो छोटा छोटा ब्रिज, अभी स्नो क्लैड माउंटेन्स भी दिख रहे हैं। बस चढ़ाई हो गया है चालू टुवर्ड्स umling la pass. चिशुमले यहाँ से 9 किलोमीटर्स। क्या दृश्य है यार, क्या मस्त है। उमलिंगला 33 किलोमीटर्स, वाह। Okay guys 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 guys, finally Umlingla है सिर्फ 33 किलोमीटर्स। वाह, इतना चला लिया, समझा ही नहीं यार। क्या मस्त व्यू एंजॉय करते करते, वहाँ पे देखो थोड़ा सा स्नो है। <clears throat> View enjoy करते करते चला भी लिया, समझा भी नहीं। 33 किलोमीटर्स, जस्ट 33 किलोमीटर्स, वाह। I think 11 बजे तक हम लोग पहुँच जाने चाहिए। या क्या कूदा है मैंने बाइक को, वाह। व्यू देखो गाइस, व्यू देखो। उमलिंगला 27 किलोमीटर्स और वाह वाह। Welcome to world's highest motorable road. वाह, देखा गाइस, ऐसे ही नहीं मैं बोलता था कि वर्ल्ड्स highest motorable road है, ये लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है। चलो <laughs> इसमें ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर। अरे वाह, यहाँ पे रेस्टोरेंट भी है। ओ हो, nice one, that's really nice. Time is 10:15 guys and हम इस अद्भुत दृश्य को देखते पहाड़ की ऊंचाइयों को छूने जा रहे हैं। <clears throat> काफ़ी मज़ा आ रहा है यहाँ पे राइड करने के लिए, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। कभी फास्ट, कभी स्लो, कभी लेफ़्ट, कभी राइट, कभी ऊपर, कभी नीचे, कभी आगे, कभी पीछे। बहुत मज़ा आ रहा है गाइस, बहुत मज़ा आ रहा है। ओहो हो, व्यू तो देखो यार। और देखो गाइस, स्नो जम गया लगता है वहाँ पे, मस्त लग रहा है ना। इतना धूप गिर रहा है फिर भी मेल्ट नहीं हो रहा है वो। और एक्चुअली यहाँ पे ठंडी है, मतलब चिल लग रहा है यहाँ पे बहुत। वाह मस्त है ना यार। ओहो हो, ऐसा लग रहा है खा लूँ पकड़ के। <laughs> तो गाइस जैसे जैसे ऊपर आ रहे हैं ना वैसे वैसे ठंडी लग रहा है और एकदम मज़ा भी आ रहा है, बट ठीक है। ओके ओके, देमचोक यहाँ से 35 किलोमीटर्स पे है और the higher than Everest base camp. Okay, हम लोग एवरेस्ट बेस कैंप से भी ऊपर है गाइस। वाह, ये देखो ये लोग साइकिल वाइकल लेके आए पंजाब और हरियाणा से। वाह, लोगों ने ऐसे देमचोक का दिया हुआ है, उमलिंगला का भी देना चाहिए था ना, कितना बचा। देमचोक यहाँ से 34 है, तो उमलिंगला भी ज़्यादा नहीं है। देखो how it feels to drive on world's highest motorable road. हाँ गाइस, एंजॉय कर रहे हो क्या नहीं? नीचे कमेंट में बताना मुझे कैसा लगा ये वीडियो आपको, और ये हाईएस्ट रोड का जर्नी कैसा लगा ज़रूर नीचे बताना। क्या आप भी इसे अटेम्प्ट करना चाहोगे? क्या बोलते हो गाइस, क्या है आपका इरादा? नीचे मुझे ज़रूर कमेंट में बताना। 19024 feet to reach. वाह, फुल एकदम क्या बोले इसको, एडवेंचर है गाइस, फुल एडवेंचर। कोई ऊपर साइकिल चला रहा है क्या, if I am not wrong. Guys जैसे जैसे मंजिल नज़दीक आ रहा है ना, सफ़र का मज़ा और बढ़ता जा रहा है। ठंडी हवा है, सुंदर नज़ारे हैं, बेहतरीन रास्ते हैं, और क्या चाहिए।
यहाँ पे क्या लिखा है? Bro works today for your better tomorrow. Thank you bro. Guys, 1000 meters to reach Umlingla. Yo! Woo! Just 1000 meters, guys. Finally, we have achieved it. Finally. I'm getting goosebumps, guys, inside my helmet, all over body. I just don't know what to do. Enjoy the beauty of the valley. Yes, I am enjoying it. I'm loving it actually. I'm just loving it. Petrol खत्म होने आ रहा है, बस जोश बढ़ता जा रहा है। <sighs> तो ये है गाइस वर्ल्ड का टॉप, वर्ल्ड का highest motorable roads. Wow, higher than the Everest base camp. Wow, ठंडी हद से ज़्यादा बढ़ रहा है, बट एनीवेज मज़ा उतना ही ज़्यादा आ रहा है। यार जस्ट 500 मीटर्स। ओ हो वाह, इतने पूरे रास्ते माइलस्टोन नहीं लगा है, यहाँ पे लगा दिए। Good, okay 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 okay. कैसा लग रहा है guys? We are on the world's highest motorable road. <laughs> Finally पहुंच गए गाइस, फाइनली पहुंच गए। अरे वाह, finally we have achieved it. क्या? अच्छा अच्छा, करो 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 करो। Okay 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 guys, 19,024 feet guys, highest motorable road. Thank you all. Oh freak, I just kicked the top box. World's highest cafe. Wow.
गाइस क्या बोलूँ समझ में नहीं आ रहा है मुझे। 19,024 फीट। वैसे तो गाइस बहुत बड़ा अचीवमेंट नहीं है ये, but yeah I don't have words to say. आप ही से बता दो कि आपको कैसा लगा। I am overwhelmed. बहुत ज़्यादा ठंडी है, बहुत हवा है यहाँ पे, सारा चिल्ड हवा है यहाँ पे, बट ठीक है, मज़ा आ रहा है। बहुत सारे लोग भी है, काफ़ी अटेंशन मिल रहा है मेरे बाइक को। अच्छा लग रहा है, बहुत सही लग रहा है। थोड़ा इमोशनल हो रहा हूँ पर ठीक है। देखो कितने सारे बाइकर्स आ गए अभी। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे विंड ब्लास्ट है, मेरा हाथ काँप रहा है, सॉरी अगर वीडियो थोड़ा शेकी आ रहा है तो, बट या I am shivering. तो गाइस फाइनली हम लोग पहुँच गए उमलिंगला में, and yes we have achieved it together guys. Thank you all for your support, thank you all. Guys देखो कितने लोग आए, कितनी हिमालयन खड़ी है यहाँ पे, सब एक्साइटेड है, सब फोटोज़ वीडियोस निकालने में व्यस्त है। चलो तब तक मैं आपको व्यू दिखा देता हूँ यहाँ से पूरा मस्त दिख रहा है गाइस, बहुत सही। चलो हो हो हो, ऑसम व्यू है गाइस यहाँ का। बस ठंडी लग रही है, नाक बह रहा है, टफ एंड फ्री। यस तो guys finally we have achieved it. Yes, तो कैसा है, how is the feeling, how is the feeling guys?
We are on the top of the world. Umlingla Pass. Finally, we have done it. One last final milestone achieved.
Guys कैसा लग रहा है भाई बोलो?
We are feeling electro.
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। ठंड लग रही है बस, कड़ी वाली ठंड।
We are feeling electro. Even though it's super duper cold, but still we are feeling electro.
यार
<laughs>
मज़ा आ रहा है।
Yes.
चलो तो फ़िलहाल अभी यहाँ से निकलते और नीचे जाते हैं क्योंकि यहाँ पे ठंड बहुत ज़्यादा है। मेरा फेस क्यों इतना गोरा दिख रहा है पता नहीं, चलो यहाँ से निकलते, मज़ा आ गया गाइस, बहुत मज़ा आया, अचीव कर लिया हमने। यहाँ पे I think cafe है। अरे मैं वॉशरूम जाके आता हूँ। यहाँ पे वॉशरूम भी है और क्या, वर्ल्ड्स हाईएस्ट पार्किंग, वाह, सब वर्ल्ड हाईएस्ट कैफे पार्किंग सब यहाँ पे मिल जाएगा आपको। चलो भागते इधर वॉशरूम जाके निकलते हैं यहाँ से। अपना Vstrom उधर मस्त चमक रहा है। चलो
गाइस टाइम देखो यहाँ पे, I don't know कितना दिख रहा है, 2:03। और मोबाइल पे देखो, सॉरी, और यहाँ पे बाइक पे देखो 11:30 बज गए। I guess ये टाइम चाइना का टाइम आ रहा है। चलो सही है, बहुत मज़ा आ रहा है गाइस, बट यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड है। और यस हो गया वर्ल्ड का हाईएस्ट motorable road अचीव करके। ये भाई लोग वेस्ट बंगाल से आए। फाइनली अचीव कर लिया है गाइस। हाँ मज़ा आ गया। बाइक काफ़ी स्मूथली चालू हो रहा है। हाँ बहुत सही है। 11:30 तो बज रहे, कब तक नीचे पहुंच पाते देखते। अभी काफ़ी उतार चढ़ाव है इस रास्ते में। हाँ मज़ा आ गया गाइस, बहुत मज़ा आ गया, बहुत। स्नो देखो गाइस कितना मस्त लग रहा है snow. Look at the view of the पहाड़, एकदम मस्त व्यू। सिर्फ ऊपर जाते टाइम नहीं, नीचे आते टाइम तो व्यू ही व्यू है गाइस। दोनों ये मैं ज़्यादा दिखा नहीं रहा हूँ क्योंकि अभी तो ऊपर वाला कैप्चर किया था ना। तो गाइस चेंज ऑफ प्लान,
हाँ, रास्ता आगे तो ऑफ रोड है ना पूरा।
मतलब ज़्यादा खराब है या ठीक ठाक?
ठीक ठाक चल जाएगा।
ठीक ठाक।
51, 52।
51 किलोमीटर।
मेरा होटल से अभी 52 किलोमीटर आया है। दूसरा रास्ता है, दूसरा रास्ता है ना एक और भी।
रास्ता कौन सा? कोटिला वाला।
हाँ बस हम लोग रिटर्न में वो लेने वाले हैं, इसलिए अभी यहाँ से यहाँ आ गए।
आप उधर ही से हो, अब लेके जाओ यार, आपको ऑफ रोडिंग पसंद नहीं, मैं इधर से आ रहा हूँ।
कितना ऑफ रोडिंग कितना है यहाँ पे?
30 पकड़ लो, 30 किलोमीटर।
20 किलोमीटर। हाँ चलो ठीक है, चलो। नो ऑफ रोडिंग, 20 किलोमीटर का ऑफ रोडिंग है गाइस। तो we decided जो रास्ते से आए थे चुपचाप वही रास्ते से जाएंगे, क्योंकि मस्ती नीचे और यहाँ से डिस्टेंस वही बता रहा है। तो एनीवेज मैच अपने को करना ही पड़ेगा किधर ना किधर कुछ ना कुछ। तो चुपचाप जो रास्ते से, ये रास्ते से अपन आए थे, ये रास्ते से हम जाएंगे, ख़त्म। ज़्यादा टेंशन नहीं चाहिए अपने को। Bye bye Umlingla, Keul village. यहाँ से ले 317 किलोमीटर है और रास्ता देखना दिख ही नहीं रहा, आगे का क्या है वो समझ में ही नहीं आ रहा। देखो अभी लेफ्ट जाना है क्या राइट जाना, हाँ अभी सीधा जाना है, समझ नहीं रहा ना रास्ता। ये देखो सेम, I don't know ये कितना नोटिस कर पा रहा है, गोप्रो में कितना आ रहा है, बट यार समझ में नहीं आ रहा रास्ता। हाँ देखो कोई एकदम सडनली ऐसे लोग ये करके आते हैं, ठीक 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 ठीक। On the bends go slow my friends. Okay okay, सब अभी ग्रुप वाले निकल रहे, मस्त। चलो व्यू देखो यार पीछे का, ओ हो हो। पैंगोंग से पहले पेट्रोल भराया था जस्ट थोड़ा वो टर्निंग पे, क्या नाम था उसका मैं भूल गया। और अभी ये सब करने के बाद देखो अभी ये ब्लिंक कर रहा है, तो मेरे पास अभी दोनों इसमें रिज़र्व है और रिज़र्व से I think 5 litre भी डालूंगा ना तो न्योमा में पहुंच जाऊंगा। तो न्योमा में पहुंच के I can refill my petrol also, जितना भी रहेगा, और 5 लीटर का जो जेरी can है उसको भी अपन खाली कर देंगे, I mean भर लेंगे, तो दोनों हो जाएगा। तो या पेट्रोल का अभी तक तो मुझे कुछ ऐसा दिक्कत नहीं आया पेट्रोल का। अभी एक ही ये ब्लिंक हो रहा है, मेरे ख्याल से ये नीचे तक तो पहुंचा देगा मुझे, आराम से पहुंचा देगा। तो यहाँ से more 55 kilometres to go for Hanle. थोड़ा गलत चले गए थे हम लोग आगे, तो वापस we have find the route to Hanle. Okay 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 okay, चलो ये चढ़ाई भी ठीक है। गाइस रास्ता देखो उधर से कैसे जा रहा है, क्लास ना, ऐसे ऐसे रास्ते बना है ना कि क्या ही बोलूँ मैं।
All good?
I got the problems,
Okay,
but tough to fix, I think, here.
क्या हुआ है?
Battery problem.
अच्छा बैटरी प्रॉब्लम, अरे बाप रे। Yo man, what are mountains bro, what is up? क्या पहाड़ है, smooth smooth smooth, all mountains are smooth like right. यहाँ से एकदम मस्त दिख रहा है। हम लोग रुक गए थे तो 1:22 हो गए। वो भाई का बाइक चालू नहीं हो रहा था, फिर कैसे तैसे चालू हो गया। अभी मैकेनिक को दिखाने वाले वो। तो यार चलो अभी हम लोग पहुँचना है Hanle, Hanle पहुँच के फिर आगे देखना है। एक्चुअली एक गलती थी ये हो गई कि न्योमा जाने के लिए नीचे से ही रास्ता था, तो अगर हमारा सामान लेके आते तो we could have gone through that road directly Nyoma पहुंच जाते लोमा से। बट ठीक है अभी क्या करें, नो वरीज। अभी जाते और Hanle से सामान उठाते और निकलते। 2:11 हो गए अभी तक ये रास्ते पे। I think और 30 किलोमीटर करना पड़ेगा। सीन ये है कि एक और किसी अंकल का गाड़ी ख़राब हो गया था वहाँ पे, तो अब प्रॉब्लम ये है हेल्प करना था बट कर नहीं पा रहा हूँ मैं, क्योंकि मेरा ही गाड़ी नहीं उठेगा तो मैं क्या वो गाड़ी कैसे उठाऊँ। अभी एक और पीछे एनफील्ड भी ख़राब हुआ था, अभी दो गाड़ी मेरे को ऐसे ख़राब मिले। क्या है ना, बुरा लगता है बट कुछ कर नहीं सकते भाई। बट हाँ, आर्मी वाले ना बहुत हेल्पफुल है। अगर आपका कभी कुछ प्रॉब्लम हो गया ना, आप आर्मी वाले से कांटेक्ट कर सकते हो, they are very helpful. So वो लोग ज़रूर हेल्प करेंगे। वाह क्या रास्ता है देखो गाइस, चेक आउट the रास्ता, क्या मस्त है। तो गाइस ये है कुछ व्यू उमलिंगला से आते टाइम, बहुत ही सही है। क्या मस्त है गाइस, क्या वाव व्यू है गाइस, क्या सही है। और रास्ता देखो, अभी फटाफट नीचे पहुंचना है, 2:26 हो गए हैं। न्योमा पहुंचना है फटाफट। और देखते अब प्रॉब्लम हो गया है, अभी देखते कैसे करना है। कुछ ना कुछ इशू आ ही रहा है, किसी का गाड़ी ख़राब हो रहा है तो किसी का कुछ हो रहा है। अभी पेट्रोल देखो ये ब्लिंक कर रहा है कब से। मैं भी चाह रहा हूँ इसको थोड़ा स्ट्रेच करूँ, देखते ये डबल दोनों जो लास्ट ब्लिंक करता है तभी उसमें Hanle पहुँचता है क्या नहीं। देखो क्या रास्ता है गाइस, पूरा खतरनाक वाला। तो गाइस यहाँ से Hanle और 25 किलोमीटर्स टू गो। 3 बजे तक I think 3:30 बजे तक पहुँच जाऊँगा मोस्ट प्रोबेबली। तो पहाड़ी रास्ते में 25 किलोमीटर्स भी बहुत होता है कवर करने के लिए, और ये ऐसे टर्न्स आते हैं ना खतरनाक, इसमें टाइम चला जाता है। umling la pass टू Hanle आते टाइम एकदम कड़क हुए गाइस। मेरे को ना अभी ये ट्रिप में टाइम लैप्स लेने ही नहीं मिला यार। यो ब्रो ऐसा ही उतरना ही है। सो या स्पीड कंट्रोल में रखना, आराम आराम से उतरना। Let's go let's go, मजा ही मजा नहीं लाइफ गाइस। बड़ा टर्न बड़ा टर्न, कोई है नहीं तो बड़ा टर्न ले सकते हो अपन। ओहो हो रास्ता देखो। चलो वो गाड़ी वाला किधर पहुंच गया देखो हमको ओवरटेक करके। अभी भी एक लाइट ब्लिंक कर रहा है। I think 22 kilometre है, मैं पहुंच जाना चाहिए, 20 किलोमीटर सॉरी। चलो I don't know आपको दिखाई दे रहा है क्या, कितने सारे भेड़िए देखो आ रहे हैं नीचे पहाड़ से उतर के। यहाँ से आ रहे हैं, यहाँ से उतर के आ रहे हैं यहाँ पे, फिर यहाँ से नीचे जा रहे हैं। फाइनली जहाँ से उमलिंगला के लिए स्टार्ट किया था वहाँ पे पहुँच गए। टाइम हो रहा है कुछ 3:34। I think एक घंटा पहले पहुँच जाते, बट टाइम हो रहा है 4:10। अभी निकल रहा हूँ Hanle से। एक जन आगे गया, एक जन पीछे है। <laughs> अभी देखते हैं कौन कहाँ पे कब मिलता है। एक को तो बोला मैंने वेट करने के लिए कैफ़े के इधर। Let's see, देखते हैं आज कहाँ तक पहुँच पाते हैं। उमलिंगला तो हो गया आज का, मस्त मज़ा आ गया। अबे यार पेट्रोल साथ दे दे। अभी पेट्रोल का ना दोनों ब्लिंक हो रहा है। मेरे को वो बंदे तक, पहले वाले बंदे तक पहुंचना है और वहाँ पे जाके पेट्रोल भराना है। जेरी कैंस इतना टाइट हो गया ना, मैंने खोल ही नहीं पा रहा उसको। अभी भूख भी लगा है, सुबह साला ब्रेड और चाय खाया था बस, और कुछ खाया नहीं मैंने। फाइनली एक जेरी कैन खाली हुआ मेरा, जो सबसे ज़्यादा उछल रहा था, करना ही पड़ा। अभी 1.5 घंटा न्योमा में पहुंचना एक्चुअली 6 बजे तक। अच्छा, और यहाँ पे भी ना गाइस कैश चलता है, ओके, सो आपको कैश कैरी करना पड़ेगा यहाँ पे। यहाँ पे J&K bank तो देखा, I think उसमें ATM रहेगा, बट स्टिल कैश करोगे, कैरी करोगे तो बेटर रहेगा। चलो 4:25 हो रहा है और यहाँ से न्योमा पहुँचना है, 70 किलोमीटर्स के आसपास है। चलो without any further ado will leave for Nyoma. पूरा जेरी कैन खाली किया, इतना ही आया। <laughs> 3 डंडी। यहाँ से लोमा 48 किलोमीटर है। गाइस फिर से रोलर कोस्टर वाला रास्ता, एकदम मस्त <clears throat> मज़ेदार है। देखो अभी रास्ता किधर जा रहा है समझ में नहीं आता है, बट मस्त है। तो फिलहाल हम लोमा जा रहे हैं, वहाँ से न्योमा जाएंगे, वहाँ पे पेट्रोल भर के देखेंगे क्या करना है। टाइम हो रहा है 5:19 और अभी हम लोग पहुँचे चेक पोस्ट। यहाँ से और 20 kilometres to go for the Nyoma petrol pump. अभी देखते हैं पहुँच पाते हैं क्या।
वाह क्या मस्त सीन है भाई लोग। 5 litres. Okay, so jerry can 103.89, 5 litre. ये नियोमा का पेट्रोल पंप है गाइस। अगर आपको हानले से तोसोमोरी जाना हो या हानले से अगर आपको मनाली जाना हो तो ले ना जाके आप यहाँ पे आ सकते हो। ये 6 या 7 बजे तक चालू रहता है, तो मेक श्योर आप 6 के पहले आ जाओ तो बेटर रहेगा। या यहाँ से मैंने भी अभी जस्ट पेट्रोल फिल करा है, फुल टाइम करा है, और वो जेरी can खाली हो गया था तो उसको फिल करा है। ओके चलो वहाँ पे अभी कुछ खाते देखते, भूख लगी है।
अभी यहाँ पे आ ही गए हैं और थोड़ी बहुत भूख लग रही है और 6 बज रहे तो थोड़ा कुछ खा लेते हैं यार। यहाँ पे रिस्की पार्किंग, बट ठीक है, अभी इतना तो चला चला के आदत हो गई है। कहाँ से कहाँ मिलता है ये।
अभी एक बंदा हमारा कट लिए। अभी हम लोग सोच रहे हैं कि यहाँ से मनाली का रूट ले, देखते हैं। <clears throat> 6:48 हो रहा है, कहाँ तक कवर कर पाते हैं। Let's see क्या हुआ ना, अभी एक्चुअली छुट्टियाँ ख़त्म हो रही है, मेरे को एक्सप्लोर करना था और एक दो प्लेसेस, बट या नो ऑप्शन, तो वापस जाने के लिए अभी एक ही ऑप्शन है वापस जाने का। या फिर आएंगे कभी यार वापस ये रूट पे, देखते क्या होता है। सपनों की दुनिया है ये, सारे सपने एकदम ऑसम है, ऑसम। सब कुछ कितना ऑसम है यार यहाँ पे, सब कुछ कितना परफेक्ट है।
सो यार मैं ये बोल रहा था कि सब कुछ कितना औसम है यार यहाँ पे, सब कुछ कितना परफेक्ट है, बट उस परफेक्शन को बस इतना ही दिन जी सकता हूँ मैं। बट एनीवेज अभी it's not the time to be sad, but ठीक है, लाइफ में जो होता है वो अच्छे के लिए होता है, जो हुआ वो अच्छे के लिए हुआ और जो होगा वो अच्छे के लिए ही होगा। बस यही सोच के आगे बढ़ रहा हूँ मैं। अभी रुकना था एक तो समोरे लेक करके जाना था, बट यार
हाँ, समय की कमी के कारण नहीं जा पा रहा हूँ। ठीक है, जो भी है जैसा भी है, इस व्यूज़ को आंखों में भर रहा हूँ, बस भर ले रहा हूँ ताकि फिर कभी आऊँ तो ये मुझे ऐसे ही, ये मेरा ऐसे ही स्वागत करे जैसे अब किया था। इतने अच्छे लोग, इतने अच्छे दोस्त। गाइस 6:54 हो रहा है और सनलाइट देखो, कुछ नहीं दिख रहा है मेरे को, कुछ नहीं दिख रहा है। सन कितना बड़ा है ना गाइस, 7 बज रहे, 7। बॉम्बे में 7 बजे ऑलमोस्ट अंधेरा होने जाता है और यहाँ पे देखो 7 बजे फुल डे लाइट, एकदम मस्त वाला। क्या है यार नेचर, जो यहाँ पे आके नेचर ने मुझे सरप्राइज दिया ना गाइस, वो मुझे लगता नहीं है कि किधर और मुझे मिला है वैसा। कुछ ज़्यादा ही सरप्राइज हो गया मैं यहाँ पे नेचर में आके। Check out this bridge guys, मस्त। अरे बाप रे, खतरनाक है यार। अब ये कहाँ जा रहे हैं मुझे पता नहीं है, बस जा रहे हैं, पीछे जा रहा है आगे, मैं उसके पीछे जा रहा हूँ। Okay, off roading starts. ये मनाली का रास्ता है क्या? अभी सुमडो विलेज क्रॉस किया है हमने। सोच रहे हैं कि जितना दूर हो सके या जितना ज़्यादा पास जा सके हम मनाली के, क्योंकि मनाली कुछ 400 किलोमीटर्स दिखा रहा था जो पेट्रोल पंप था वहाँ पे, न्योमा पेट्रोल पंप से। तो हम सोच रहे हैं कि जितना जल्दी हो सके या जितना ज़्यादा हो सके डिस्टेंस कवर कर ले। कम से कम अगर 100 भी कवर कर लेंगे दिन रहते रहते तो फिर कल 300 किलोमीटर कवर करना इजी हो जाएगा। देखते हैं अभी क्या होता है, कल कहाँ पहुँचते हैं, आज कहाँ पहुँचते, not fixed. यही है छोटा पहाड़ व्यू देखते देखते मस्त एंजॉय करते करते जा रहे हैं। अंधेरा होने वाला है यहाँ पे, कुछ 8 साढ़े 8 बजे अंधेरा हो जाता है। तो या चलो देखते हैं कहाँ पहुँचते हैं हम एक्चुअली, आज कौन से गांव में पहुँचते। कहने को तो ये रास्ता मनाली जाता है, बट इस रास्ते से कोई नहीं जाता है।
क्योंकि कब से हम दोनों ही चल रहे हैं, <clears throat> हम दोनों ही हैं रास्ते पे और कोई दिख नहीं रहा है। और आगे एक विलेज है, अभी अंधेरा होने आया तो सोच रहे हैं कि वहाँ पे रुके, देखते हैं। देखो यहाँ पे सब काम करके काम चालू है रास्ते का। I think नया रास्ता बना ही है। हाँ ये नया रास्ता बना है, अरे बाप रे पूरा नया रास्ता बना ही है। और अभी देखते हैं, एक विलेज है सुना है, वहाँ पे शायद होम स्टे है। I don't know, I will have to find out. ओ तेरी, let's see कहाँ तक पहुँच पाते हैं आज, क्योंकि मनाली एक दिन में तो नहीं जा सकते, तो ट्राई करेंगे कि। अरे बाप रे शिट, ऑफ रोड आ गया, दिख ही नहीं रहा रास्ता भेंडी, अभी पता नहीं, ये तो गांव बहुत दूर दिखा रहा था, पता नहीं किधर है। चलो देखते गाइस, गांव का तो अता पता है नहीं, बट यहाँ पे ऑफ रोड पैच चालू हो गया भाई। अब समझ में नहीं आ रहा है, 7:55 हो रहा है, करे क्या। अरे यार शिट, अरे यार चलो देखते जो भी होगा दिखाता हूँ आपको। अरे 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 यार ये रास्ता नया है बट साला पूरा ये है उस पर क्या बोलते हैं। तो यार तो डिसाइड हमने ये किया कि पीछे थोड़ा सा पूगा करके विलेज है, 8.5 किलोमीटर दिखा रहा है, तो वहाँ पे जाके एक बार ट्राई करेंगे। वहाँ पे नहीं मिला तो एक विलेज में हम लोग पूछ के आते हैं सुमोडो बोल के, तो वहाँ पे पूछेंगे, क्योंकि क्या यार अंधेरा हो रहा है, I mean हो गया है, थोड़ा सा दिख रहा है फिर भी लाइट्स, और उतना वो आगे गांव दिखा रहा था 26-27 किलोमीटर, और ऑफ रोड इतना 26-27 किलोमीटर मतलब 1 से 1.5 घंटा भी लग सकता है, 2 घंटा भी लग सकता है। तो बेटर सोचा कि जो पीछे गांव है थोड़ा पीछे जाएंगे, बट अपने पास कुछ तो ऑप्शन होगा ना। अरे बाप रे, इधर भी साला ऑफ रोड, ये रास्ता एक्चुअली बना रहे पूरा, अभी तक बना नहीं। अरे बाप रे शिट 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 शिट। चलो देखते पुगा में दिखाता हूँ आपको, देखते। तो अभी 8-8.5 किलोमीटर पीछे जाने के बाद ये अंकल मिले, बोलते 8, 10-15 किलोमीटर आगे चलो, वहाँ पे मेरा होम स्टे है। तो अभी टेम्पो वाले अंकल को फॉलो कर रहे हैं, ठंडी बहुत है, लगी पड़ी है, और बीच में 7-8 किलोमीटर रास्ता ख़राब भी है। Surprise surprise, who is waiting for you bro.
क्या हो गया, क्या हुआ?
आगे चलो, मैं आगे चलूँ।
हाँ स्लो स्लो चलना, बस थोड़ा स्लो चलना ख़राब रास्ते पे।
हाँ आराम से चलेंगे।
वो रूम अवेलेबल है ना पक्का?
हाँ पक्का है, मैं खुद जाना।
चलो चलो चलो।
ठंड ज़्यादा लगा, जगह जगह दे दूँ।
जैकेट है, जैकेट
अच्छा ठंडा होगा तो
ठंडा तो है। चलो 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 चलो।
हाँ ठीक।
अब ठंड बहुत है बेटा। So nice of him, he was offering us jackets, but हम लोग ऑलरेडी जैकेट पहने हुए हैं, उसके ऊपर कितना ही जैकेट पहन ले। चलो ठीक है, देखते हैं अभी। देखो जो रास्ते से हमने यू टर्न मारा था उससे कई और आगे लेके आया। और देखो चढ़ाई देखो, देखा वो अंकल गाड़ी जा रहे हैं ना, गाड़ी से वो चढ़ाई है। Off road plus pitch dark plus चढ़ाई, एवरीथिंग एट वंस। चैलेंजेस देखो गाइस, वो तो नसीब भला हो मिल गए, नहीं मिलते तो और थोड़ा पीछे जाना पड़ता। एनीवेज चलो, अभी ख़राब इतना क्या रास्ता दिखाओ, बट या चैलेंजेस देखो गाइस, हालत ख़राब है। चलो आगे इनका घर ही दिखाता हूँ सीधा। सो भाई लोग रात के हो रहे हैं 9:30, टोटल 4034.9। तो ये कोई विलेज है तो सो कर। एक्चुअली ये जो विलेज है ना, ये हम लोग पहले सोच रहे थे आने का, बट क्योंकि अंधेरा हो गया था इसके लिए पीछे गए, बट ये अंकल हमको उधर ही लेके आए, 7-8 किलोमीटर का छूट चूरन देके। 35 प्लस किलोमीटर चला रहेगा इस पिच ब्लैक में, सुनसान रास्ते पे एक अननोन अंकल को फॉलो करते हुए। <laughs> देखो the level of struggle the destiny has to offer us. अब we have reach this village. तो अब ये अंकल का रूम अच्छा लगे ना लगे, मुझे तो लगा कोई बीच में कोई घर है किसी का, उसको एज अ होम स्टे दे रहे, बट नहीं, तो सोकर विलेज है, उधर ही बहुत सारे होम स्टे एक्चुअली। देखते हैं अंकल किधर लेके जाते हैं। ए भाई सर पे नहीं लगेगा ना? ओ, ओके सर बचा के, पता चला सर वर पे लग गया। चलो 7-8 किलोमीटर बोल के इतना घुमाया अंकल ने। अरे किधर जा रहे भाई, विलेज ख़त्म हो गया।
चलो देखते हैं इधर का हिसाब किताब क्या बोलते हैं uncle.
So guys finally time हो रहा है 9:45। अभी हम लोग रूम पे पहुंच गए। रूम ओके ओके है, जस्ट दिखाऊंगा नहीं मैं क्योंकि बहुत बेसिक रूम है। 1000 रुपये 2 person with food, dinner and breakfast. और ये एक्चुअली होम स्टे है। पूरा लिप्स मेरा ड्राई हो गया। <clears throat> Actually रात को हम लोग प्रेफर नहीं कर रहे थे, बट हम लोग जा रहे थे एक सुमोडो करके विलेज है, उसके पहले एक विलेज था वहाँ पे पूछने के लिए, बट ये अंकल ने बोला उधर नहीं मिलेगा, मेरे साथ आ जाओ, हमारा 7-8 किलोमीटर में ही है। तो जो 7 किलोमीटर का 35 किलोमीटर कैसे हो गया, ये अंकल अभी भी बोल रहा है 18 है, बट एनीवेज क्या ये आज हमारा बेसिक डिनर फ्राइड राइस और सूप। और जो हालत हुई यार ऑफ रोड में, बहुत गंदा हालत था। ऊपर एक तो अंधेरा था और पूरा ऑफ रोड है, और ये बंदा पीछे सो गया है, तो मैं इसके लिए आराम से बोल रहा हूँ। कल का प्लान ये है कि कल मनाली जाना है और उसके बाद देखते हैं कैसे करना है। नसीब वो भैया मिल गए। हम लोग एक्चुअली 6 किलोमीटर पीछे जाने लगे थे, 5-6 किलोमीटर, बट उन भैया के चक्कर में हम और आगे आ गए। तो इससे क्या हुआ, हम लोग भले ही अंधेरे में चला है, बहुत कुछ हुआ, बट इससे ये हुआ कि हम आगे हैं तो, और कल मनाली एक ही दिन में कर सकते हैं। तो यस, बस आज का भी और क्या बोलूँ, मैंने अभी वीडियो कॉपी करने डाला है, वो एक बार कॉपी हो जाए फिर सो जाऊँगा। यार बहुत <clears throat> problem ये भी हो रहा है, एडिट नहीं करने हो रहा है, क्योंकि क्या पूरा दिन राइड में निकल जाता है। आप हालत देखो, और धूल मिट्टी खा के ना पूरा हालत ख़राब हो जाता है। अभी मैं फ्रेश नहीं हुआ हूँ, 10:30 बज रहा है, 10 बजने I think, और 10 नहीं 11 बजने आए। और अभी थोड़ा फ्रेश होऊंगा, अभी जस्ट खाना खाया, कॉफ़ी पिया, खाना खाया, सब हो गया। अभी थोड़ा फ्रेश होऊंगा, फ्रेश होके सीधा बेड पे, क्योंकि कल सुबह जल्दी निकलना है ताकि कल के कल ही मनाली हम लोग पहुंच जाएँ। और देखते हैं उसके बाद क्या कर सकते हैं। तो गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही रखता हूँ। काफ़ी एक्साइटिंग, काफ़ी इंटरेस्टिंग गाइस व्लॉग था, I guess आपने देखा ही होगा। पूरा उमलिंगला कवर किया है, बहुत मज़ा आया, बहुत मज़ा आया। तो यार अभी क्या ही बोलूँ, आपने देख ही लिया रहेगा। यहाँ तक हो तो नीचे एक थम्स अप ज़रूर डालो यार, बहुत पूरी हालत की बैंड बज गई यार आज का उमलिंगला। देखो रास्ता सिंपल था, ठीक है, बट रास्ता कवर करने में बहुत टाइम लगा, ठीक है, और सिंपल रास्ते भी बहुत चैलेंजिंग थे बाय the way, ठीक है। एनीवेज गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही रखता हूँ, फिर मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट पार्ट में। Till then bye bye. Like करो, कमेंट करो, शेयर करो, सब्सक्राइब भी कर दो गाइस। चलो बाय बाय।